हाय, तो लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था free body diagram. Free body diagram को ड्रॉ करने के तीन रूल्स पढ़ा था। Isolate the body from the system, जो भी है जमीन पे रखा उखाड़ के ऊपर रख दो, हवा में रख दो। दूसरा तो उस पर नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस जितने लग रहे हैं उसको ड्रॉ करो, फिर कॉन्टैक्ट फोर्सेस जितने लग रहे हैं उसको ड्रॉ करो, राइट। तो ये थे FBD को ड्रॉ करने के रूल्स, ठीक। डायग्राम के थ्रू कितने फोर्सेस लग रहे हैं उसको रिप्रेजेंट करना इज फ्री बॉडी डायग्राम। आज हम लोग उसके बेस्ट क्वेश्चन करने वाले हैं, क्योंकि NEWTON'S LAWS OF MOTION जो आपने पढ़ा F is equal to M A, वो एफ होता है नेट फोर्स और एम होता है टोटल मास। उसके बेस्ट बड़े बड़े क्वेश्चन डिजाइन होते हैं और वो क्वेश्चन को आप तभी डील कर सकते हैं when you know in detail the free body diagram, right. तो हेलो दोस्तों, माय नेम इज आमिर और मैं पिछले सात साल से पढ़ा रहा हूँ फिजिक्स। कुछ बच्चे आईआईटी, एनआईटी, एमबीबीएस चले गए। इस बार जो रिजल्ट आया, कल जो आया रिजल्ट, उसमें हाईएस्ट मेरे स्टूडेंट का 618 गया है। अभी और भी आ सकता है, तो well and good. So let's start. So सबसे पहला क्वेश्चन जो हम लोग लेने वाले हैं वो क्वेश्चन क्या है? ऑलराइट, तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग लेने वाले हैं। आपको एक फॉर्मूला ध्यान में रखना है कि एक्सेलरेशन जो होता है ना, वो होगा net force F net upon total mass. और मैं आपको बता दूँगा कहाँ पे वैलिड है कहाँ पे वैलिड नहीं है। ऐसा नहीं हर जगह इसको चिपका मत देना यार। So let's focus on this. Acceleration is equal to net force. जिस बॉडी का एक्सेलरेशन निकाल रहे हो उस पर कितने फोर्स लग रहे हैं डिवाइडेड बाय कितने बॉडी पे वो फोर्स लग रहे हैं, टोटल मास। ऑलराइट, तो क्वेश्चन इज, सबसे पहला क्वेश्चन एकदम बेसिक से ले रहा हूं, आपको कुछ भी नहीं आता तो आ जाएगा, थोड़ा देर बाद आपको बहुत कुछ आता तब भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। दिस ब्लॉक हैज मास 10 केजी और एक स्मूथ सरफेस पे रखा हुआ है, ठीक। हमने फोर्स लगाया 20 न्यूटन का, तो मेरे को जानना है इस बॉडी का एक्सेलरेशन कितना होगा। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन। तो फॉर्मूला क्या यूज करना, acceleration is equal to F net upon total mass, right. अब बताओ नेट फोर्स कितना है, स्मूथ है तो कोई रोकने वाला भी नहीं है, हॉरिजॉन्टल की बात करें क्योंकि वर्टिकल में वैसे भी ऊपर नहीं चलेगा, वो नॉर्मल एमजी के बराबर होगा, राइट। तो हम यहाँ लिखने वाले हैं 20 डिवाइड बाय 10, कैंसिल हुआ, आया 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये है फर्स्ट क्वेश्चन, राइट। अगर ये आपको आ गया तो आगे भी क्वेश्चन आ जाएँगे। आप इस चीज को बस फोकस करो कि ये फॉर्मूला मेरे को लगाने का है।
Alright, moving forward for question number two. तो क्वेश्चन ये है कि इस बार एक ब्लॉक नहीं दो ब्लॉक अटैच है और दोनों पर 20 न्यूटन फोर्स लगाया और दोनों का मास 10 केजी है, 10 केजी 10 केजी, और ये सरफेस अभी भी स्मूथ है। तो अब जो एक्सेलरेशन आएगा कॉमन एक्सेलरेशन सिस्टम का वो कितना होगा? तो सोचना ही नहीं है, यही फोर्स है जो दोनों बॉडी को ड्राइव कर रहा है और कोई है ही नहीं फोर्स। तो मेरे को सिंपली क्या करना है कि net force is equal to net force divide by total mass is equal to acceleration. तो नेट फोर्स यही तो है 20, तो 20 डिवाइडेड बाय टोटल मास 10 10, ये 20 को चला रहा है तो ऑल राइट here 20, cancel हुआ, आया 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, राइट। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन को हम डील कर सकते हैं। क्या है क्वेश्चन कि भाई ये जो दो रस्सी है इसके बीच में स्ट्रिंग लगा हुआ, तो स्ट्रिंग पे टेंशन होगी, टेंशन होगी, ये रस्सी इसको लेके जा रहा है ना, तो कितना टेंशन लग रहा होगा बॉडी को ड्राइव करने में। तो इसको अलग करो, यहाँ पे लिखो इसका मास लिखो 10 केजी और यहाँ पे यही टेंशन है जिसको आगे लेके जा रहा, कितना से लेके जा रहा, 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। तो हम बोलेंगे ये टेंशन जो है वो इन दोनों के एम ए के बराबर है, मतलब 10 इंटू वन दस न्यूटन। तो टेंशन कितना होगा, 10 न्यूटन। क्लियर है, बहुत इजी था। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे मूव करते हैं। क्या बोल रहा है, इस बार मेरे पास तीन ब्लॉक है, block one, block two and block three, तीनों एक दूसरे से बंधा हुआ है और तीनों का मास 10 केजी, राइट, तीनों 10 केजी। इस बार हमने लगा दिया 60 न्यूटन फोर्स और ये सरफेस अभी भी स्मूथ है। तो बताओ क्या था फॉर्मूला एक्सेलरेशन निकालने का? ठीक, एक्सेलरेशन निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला क्या है, net force upon total mass. तो बोलो नेट फोर्स कितना, ये 60 है, इसके अलावा कोई भी फोर्स सपोर्ट और अपोज नहीं कर रहा, अंदर जो फोर्स लग रहा है वो अंदर इंटरनल है ना, तो टोटल 60, टोटल मास कितना 10 10 10 30, तो राइट here 30 will cancel कितना 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो कॉमन एक्सेलरेशन आया 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, मतलब हर ब्लॉक 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से चल रहा। अब मेरे को जानना है कि ये जो टेंशन यहाँ पे लग रहा होगा टी वन वो कितना होगा और यहाँ जो टेंशन लग रहा होगा टी टू वो कितना होगा। ठीक, अब मेरे को एक बात बताओ बच्चों, ये जो ब्लॉक है अगर मैं यहाँ ड्रॉ करूँ 10 केजी, तो ये टी वन सिर्फ इस ब्लॉक को आगे लेके जा रहा है, राइट। अगर मैं इस रस्सी को कट करूँगा तो ये ब्लॉक सिर्फ रुकेगा, बाकी तो चलता रहेगा, राइट। तो यह एक टेंशन है ना, सिर्फ इस ब्लॉक को लेके जा रहा है, कितना एक्सेलरेशन से, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। ऑल राइट, ये T one is equal to M A बोले तो 10 इंटू दो बीस न्यूटन। तो टी वन की वैल्यू कितनी आई, 20 न्यूटन, राइट। अब मेरे को ये बताओ, ये जो T2 है, अगर रस्सी को यहाँ काटता हूँ तो कितने ब्लॉक रुक जाएँगे? क्या ये दोनों रुक जाएगा? यस मतलब इन दोनों ब्लॉक को लेके जा रहा है T2, तो मैं बोल सकता हूँ दोनों को बंडल करके कि ये 10 10 20 केजी हो गया और ये T2 20 KG को लेके जा रहा है। कितना से? 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। तो I write here T2 is equal to 20 into दो which is 40 Newton. तो कितना है बोलो? 40 न्यूटन। क्लियर है? राइट? हमें बस बेसिक मेथड को फॉलो करना है कि कौन सा रस्सी कितने ब्लॉक्स को लेके आगे बढ़ रहा है। ठीक, moving forward for question number, एक और क्वेश्चन को करते हैं। समझना, आपको कंपोनेंट आता है नहीं आता तो मैं एक बार बता देता हूँ, उसके बाद क्वेश्चन को करूँगा कि जैसे ये F है, ये थीटा है, तो इसको अपन F cos theta बोलते हैं और इसको बोलते हैं F sin theta, right? यही होता है बिल्कुल। इसी बेस्ड एक क्वेश्चन है कि ये ब्लॉक है 10 केजी, एक फोर्स ऐसे लगा है 2 न्यूटन, सिर्फ 2 न्यूटन का फोर्स है 60 डिग्री एंगल पे। तो बताओ इसका हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन कितना होगा अगर ये एक स्मूथ सरफेस पे रखा हुआ है, एक स्मूथ सरफेस पे रखा हुआ तो हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन कितना होगा? तो हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन कौन दे सकता है? हॉरिजॉन्टल फोर्स दे सकता है। तो ये 2 है तो ये कितना होगा? 2 कॉस 6 डिग्री, यस और नो? ये F है तो ये कितना हुआ? F cos 60 degree. तो ये 2 है तो ये कितना होगा? 2 कॉस 60। कॉस 60 होता है 1 बाई टू, तो 2 into one by two cut गया, कितना बचा? 1 न्यूटन। तो हॉरिजॉन्टल में कितना फोर्स लग रहा है? 1 न्यूटन, और यही 1 चला रहा है कितना को? 10 केजी को। तो एक्सेलरेशन कितना होगा? 1 by ten metre per second square. Clear है? 1 by ten, one by ten क्यों? क्योंकि चलाने वाला फोर्स कितना? 1, और मास टोटल कितना? 10 KG. I hope this is clear. Moving for question number next क्या है? अब हम इसी चीज को थोड़ा सा और ले लेते हैं ऐसे, और अब मैं लगा रहा हूं यहाँ पे 10 न्यूटन। ये एंगल अभी भी 60 degree, this is 5 KG, this is 5 KG kept on a smooth surface, ठीक है, स्मूथ सरफेस पे रख दिया। तो मेरे को बताओ अब एक्सेलरेशन सिस्टम का कितना होगा? हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन। तो अगेन हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन निकालने के लिए मेरे को हॉरिजॉन्टल फोर्स निकालना पड़ेगा। तो ये 10 है तो ये होगा 10 कॉस 60 डिग्री, 10 into one by two cancel हो गया है 5 न्यूटन। तो नेट फोर्स अभी हॉरिजॉन्टल में कितना लग रहा है? 5। यही 5 दोनों ब्लॉक को चला रहा होगा, तो एक्सेलरेशन कितना होगा? Net force which is 5 divided by total mass which is 10, तो आया 1 by two metre per second square. यहाँ का टेंशन निकालना हो तो T is equal to this mass into one by two, this is five by two newton. I hope this is clear, right? थोड़े अलग टाइप के क्वेश्चन करते हैं और FBD का मैं थोड़ा अलग अलग टाइप आपको थोड़ा सा बताता हूं। ओके, मान लो कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा होता है कि एक ब्लॉक के साथ दूसरा ब्लॉक रखा हो, ये 10 केजी का है, ये 20 केजी का है और ये स्मूथ सरफेस पे रखा हुआ।
ठीक, यहाँ पे हमने फोर्स लगाया 60 न्यूटन का। तो मेरे को सबसे पहले जानना है कि ये दोनों कितना एक्सेलरेशन से आगे बढ़ेगा, दूसरा एक दूसरे पे कितना फोर्स लगा रहा होगा। एक दूसरे पे फोर्स लगा रहा होगा ना कांटेक्ट में आते ही, क्योंकि आगे बढ़ रहा है तो पीछे वाला आगे को ढकेल रहा है तभी आगे बढ़ रहा है, तो ये भी इस पे लगा रहा होगा फोर्स ना। ऑलराइट, तो सबसे पहले हम लोग कॉमन एक्सेलरेशन निकालेंगे। कॉमन एक्सेलरेशन निकालने का same formula, net force upon total mass. तो 60 divided by total mass is 10 plus 20 is 30, so will get 2 metre per second square. इसका मतलब दोनों ब्लॉक 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से जा रहा होगा। आगे वाले ब्लॉक की बात करें तो 10 केजी का है और आगे कितना से बढ़ रहा, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से आगे बढ़ रहा। इसको आर रिएक्शन जो दे रहा होगा ये 20 केजी ब्लॉक दे रहा होगा, जिसकी वजह से वो आगे बढ़ रहा है। तो we can write R is equal to mass into acceleration which is 20 newton. इस ब्लॉक पे बात करें तो इस ब्लॉक पे इधर से लग रहा है 60 और इधर से लग रहा होगा 20, समझ गए। और कितने का है, 20 केजी का। तो ये अगर 20 नहीं लिखना चाहते तो R2 लिखो, आपको R2 वापस से कितना मिलेगा, R1, क्योंकि जितना ये बॉडी उस पे लगाता उतना वो बॉडी इस पे लगा रहा होगा। तो आप चाहे इस बॉडी का डायग्राम से क्वेश्चन सॉल्व करो या इस बॉडी से करो, आप दोनों केस में आर की वैल्यू 20 न्यूटन ही पाओगे, right. I hope this is clear. Now will move for the next question guys. थोड़ा सा फास्ट हो गया क्या, तो एक छोटा सा क्वेश्चन करते हैं तसल्ली से, आराम से। एक पुली है, ठीक है, मासलेस पुली और स्ट्रिंग भी मासलेस, कोई फ्रिक्शन नहीं है। ये 10 केजी का है, ये 20 केजी का, ठीक है। मुझे जानना है कि सिस्टम का एक्सेलरेशन कितना होगा, अगर ये नीचे जाएगा ये ऊपर जाएगा तो कितना एक्सेलरेशन से जाएगा, ठीक। अगेन सेम फॉर्मूला एक्सेलरेशन निकालने का, क्या, net force upon total mass. तो मुझे ये बताओ क्या इधर mg लगेगा? यस, वो कितना होगा, 20 इंटू जी को 10 लेते हैं तो 200 न्यूटन। क्या mg इस पे भी लगेगा? यस लगेगा। कितना, 10 इंटू 10, 100 न्यूटन। तो ये 200 चाहता है कि पूरा इधर आ जाए, ये 100 चाहता है इधर आ जाए, लेकिन 200 ज्यादा है तो इस ब्लॉक को ऊपर जाना पड़ेगा और ये नीचे निकल जाएगा। तो एक बात बताओ, 200 चलाने की कोशिश कर रहा है नीचे और 100 चलाने की कर रहा है इधर कोशिश, तो फाइनली जो नेट फोर्स होगा वो होगा 200 माइनस 100। तो एक्सेलरेशन आएगा net force which is 200 minus 100 divided by total mass 20 10 30। So will write 100 divide by 30 which is 10 by 3 metre per second square. ये आया कॉमन एक्सेलरेशन, राइट। अगर मेरे को जानना है कि टेंशन कितना लग रहा होगा तो आप दोनों में से कोई भी ब्लॉक का FBD ड्रॉ करके टेंशन निकाल सकते हो। कैसे, मान लो ये है 10 केजी, 10 केजी पे ऊपर लग रहा होगा टेंशन, ये सुनो, टेन के जी पे ऊपर लग रहा होगा टेंशन और नीचे कितना लग रहा होगा हंड्रेड, और फाइनली ये ऊपर ही जा रहा है कितना से ten by three metre per second square से। तो what I write, I write T minus hundred is equal to M, क्योंकि नेट फोर्स यहाँ पे क्या ऊपर टी नीचे हंड्रेड, फिर भी ये ऊपर जा रहा मतलब टेंशन बड़ा होगा तभी तो ऊपर जा रहा है। तो I write T minus hundred is equal to M, दस इंटू ए, दस बटा तीन, तो यहाँ से टी की जो वैल्यू आएगी वो होगा आंसर, राइट। तो I think इतना क्वेश्चन इस लेक्चर के लिए काफ़ी है। नेक्स्ट लेक्चर में आपको डेफिनेटली यहाँ से ऊपर क्वेश्चन कराऊंगा और बहुत सारे क्वेश्चन है। जितना ज़्यादा आप डीप में इसको अंडरस्टैंड करोगे उतना ज़्यादा आपको इस चैप्टर को समझने में मदद मिलेगी। Then next you will go to friction में इसका बहुत ज़्यादा यूज है, वर्क पावर एनर्जी, फिर एस एच एम में हर जगह यूज है, फ्लूइड मैकेनिक्स में। Thank you so much, take care.